एंड पे आप लोग पूछ लीजिएगा जो सवाल हुआ, क्लास ख़त्म होती है तो। ओके, ये जी डिस्कशन उसी को समझ आएगी जिसने I S thirty eight का एक सवाल हमने किया था ट्यूलिप लिमिटेड वाला, तो जिसने वो वाली डिस्कशन अटेंड की हुई है उसी को समझ आएगी। Draft financial statements of Cuba Limited for the year ended इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस show the following: total assets, total liabilities and profit for the year. यकम अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को हमारा साल ख़त्म होने से नौ महीने पहले क्यूबा एक्वायर्ड टेक्निकल नो हो। अब ना जहन में एक सवाल आ सकता है कि टेक्निकल नो हो क्या लफ्ज़ है, और नो हो शायद रिसर्च हो, शायद डेवलपमेंट हो, लेकिन इन चक्करों में पड़ना ही नहीं। एक्वायर्ड चीज़ हमेशा इंटेंजिबल है, चाहे वो आर एन डी ही क्यों ना हो। तो एक वाइल्ड थॉट जहन में आ सकती थी कि नो हो पता नहीं रिसर्च है या डेवलपमेंट है, तो उसका आंसर मैं आपको कर रहा हूँ कि if it is acquired then अगर रिसर्च भी एक्वायर करेंगे तो that is called as intangible and that will be capitalised. On यकम April Cuba acquired some technical know how. मैंने सोल्यूशन में ना एंट्रीज की हुई हैं, कोशिश करते हैं एंट्रीज के बगैर सवाल करने की। Cuba Limited acquired some technical know how which completely change will will completely change the its manufacturing process. The following costs have been incurred. Original cost of technical know-how एक लाख अस्सी हज़ार, legal cost incurred as part of acquisition चार हज़ार, manufacturing supervisors time to install new process. ये थोड़ा सा डिबेटेबल है, इसमें अगर वो सवाल में कह दे कि सुपरवाइज़र का कोई एक्स्ट्रा टाइम लगा है in other other than normal time और फिर उसको पैसे दिए हैं, फिर इसको कैपिटलाइज कर दीजिएगा। अगर सवाल कुछ ना कहे तो बेहतर है एज्यूम कीजिएगा सुपरवाइज़र का जो टाइम की पेमेंट है वो उसकी सैलरी पे होनी ही होनी थी, इस वजह से मैंने इसको एक्सपेंस में डाला हुआ है। बहरहाल सवाल में अगर लिखा हो कि इसका एक्स्ट्रा टाइम लगा है, कुछ इस तरह की लाइन लिखी हो जो नहीं पहले लगता था, तो वो फिर आप जो है वो क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर दें। लेकिन अगर इस तरह का कुछ नहीं लिखा हुआ तो ये एज्यूम कर लें कि सुपरवाइज़र का ये टाइम लगना ही लगना था। नोट भी डाल दीजिएगा फिर एहतियातन कि एज्यूमिंग कि supervisor salary would have been paid, pay की जाती if there had been no supervision, अगर सुपरविजन ना होती तो भी इसकी सैलरी पे करनी थी। इस बुनियाद पे शायद ये पेपर वन में पढ़ा होगा आपने कॉन्सेप्ट, इसको एक्सपेंस में डाला गया सोल्यूशन में।
स्टाफ ट्रेनिंग तो हमेशा मैंने आपको बताया कोई कोई ना कोई एक चीज़ ना पंगा होती है, हर दफ़ा हुआ करेगी, उसका कोई हल नहीं है। स्टाफ ट्रेनिंग वो तो मतलब ये होता है कि उस एक चीज़ की वजह से आपने ये नहीं समझना मेरा टॉपिक वीक हो गया। Testing cost will always be capitalised. आप बता दें आप कैपिटलाइज कितना होना है?
One eighty eight point eight.
One one eighty eight point eight और एक्सपेंस में कितना जाना है?
One eighty eight point eight. Point eight. One six two zero.
One six
Two zero.
The new manufacturing process was available for use on यकम जुलाई उन्नीस। It was believed that new process would be of benefit for next four years, after which it would be replaced. Life आ गई चार साल। डेप्रिसिएशन चार्ज करना शुरू करेंगे यकम जुलाई उन्नीस से। Although operations of new manufacturing process during the first six month went well, बड़ा अच्छा काम किया इसने छः महीने। अब breakthrough in the development of improved technology by competitor led to impairment review. Um, छोड़ो भाई इम्पेयरमेंट रिव्यू, पहले हमें ईयर एंड पे पहुंच तो लेने दो, तो फिर हम डिस्कशन करते हैं। अच्छा, अब आप हजरात कोशिश करते हैं बगैर एंट्रीज के चलें। आप आप हजरात मुझे बताएं कि एसेट किताबों में one double eight eight double zero और किताबों में एक्सपेंस आएगा सोलह दो सौ जमा divided by
Four.
multiplied by
Six by twelve.
six by twelve. कभी कभी ना ऐसा भी कर सकते हैं, इसको ब्रैकेट में लेके फिगर निकाल लें ताकि आसान रहे। Figure
Two three six. Double zero.
two three six double zero.
Double zero.
किताबों में एसेट आएगा कॉस्ट माइनस अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन के नाम से, और एक्सपेंस एक तो वो रिसर्च ये ट्रेनिंग टाइप चीज़ें आएंगी और डेप्रिसिएशन भी किताबों में जाएगी। कोशिश करते हैं एंट्रीज के बगैर, वरना इंशाल्लाह कर लूँगा, एंट्रीज भी करके दिखा दूंगा। ये क्या है? ट्रेनिंग वगैरह का एक्सपेंस। ये क्या है? डेप्रिसिएशन। ये अभी तक की एसेट की बुक वैल्यू है बिफोर चार्जिंग इम्पेयरमेंट। कितनी आ रही है?
One six five two double zero.
One six five two double zero. अब इस बुक वैल्यू को fair value minus cost to sell और वैल्यू इन यूज से कंपेयर करेंगे।
A breakthrough in the development of improved technology led to an impairment review being carried out by Cuba. At 31 December, the fair value of the technical know-how was assessed as 1 lakh compared with the present value of estimated future cash flows of 105. 1 lakh और 105 में से हायर 105. कितने वाली चीज को कितने पे ले जाएं? 165200 को कंपेयर करें। What is 165200? Book value. What is 105 और 100 में से हायर? 105। सो 105 is 105 is recoverable amount. तो कंपेयर 105, कंपेयर 105 विद 165200। जी, एक और खर्चा आ गया।
Six zero.
इस खर्चे का नाम six
Impairment loss. Six zero six zero two double zero.
two double zero. Impairment loss expense debit, asset या कमुलेटेड इंपेयरमेंट लॉस क्रेडिट। जी बताएं।
One zero five.
One zero five triple
One zero five.
105 triple zero. अच्छा, अब किताबों में एसेट किस पे आना चाहिए?
One zero five.
105।
Triple zero.
खर्चे का टोटल बता दें, खर्चे का टोटल बता दें। मुझे लग रहा है कि इस तरह टफ हो जाएगा, एंट्री से ही मैं चलूँगा,
So one hundred.
one lakh
लेकिन फिलहाल कैलकुलेशन तो आसान है ना, मैं कौन सी पोस्टिंग कर रहा हूँ, कैलकुलेशन तो आसान है। ये क्या है? एसेट। ये क्या है? ट्रेनिंग वगैरह। ये क्या है एसेट की?
Depreciation.
डेप्रिसिएशन आलम। और ये क्या है?
Impairment.
Impairment loss.
one lakh one lakh.
1 lakh कहाँ चला गया?
Expense. Profit.
एक्सपेंस में चला गया। क्लियर? अच्छा जी, the accountant has capitalised full दो लाख पांच हजार and has not recorded any amortization and amortization impairment उसने चार्ज नहीं की, उसने सिर्फ क्या कैपिटलाइज किया? 200। अब उसने 205 को कैपिटलाइज कर दिया। हमारी नजर में 205 आना चाहिए एसेट अकाउंट में या 105?
एक सौ पाँच।
105 आना चाहिए।
सौ ज़्यादा।
तो क्या करें,
सौ ज़्यादा करके
एसेट्स में आना कितना चाहिए था?
एक सौ पाँच।
105। आया कितना? 205। कितना ज्यादा आया?
एक सौ ज़्यादा।
100। इसको एसेट्स में से क्या कर दें? माइनस। प्रॉफिट, खर्चा बुक कितना होना चाहिए था? 1 लाख। बुक कितना हुआ? 0। कितना और खर्चा बुक कर दें? 1 लाख।
ये पोस्टिंग होनी थी, लेकिन, um, I take all this back. इस तरह बहुत रिस्की अप्रोच है और आपसे हैंडल नहीं होगा पेपर में, तो let's, uh, discuss it in detail. Entries में ना कई बार टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है, बट एरर फ्री होता है और जल्दी जल्दी हो सकता है, कोई इतनी मुश्किल वाली बात नहीं। रॉन्ग एंट्री बताएं, इनटेंजिबल डेबिट और फिगर्स याद हैं आपको, परेशान ना हो, फिगर्स याद हैं। इन तीन को मैंने कैपिटलाइज किया, ओरिजिनल एंट्री बताएं जल्दी जल्दी, इनटेंजिबल डेबिट कैश क्रेडिट, इन दो को एक्सपेंस में डाला है, expense debit cash credit, amortisation done, impairment वो फिर वर्किंग टू, इम्पेयरमेंट आप लोगों ने निकाल ली थी, इम्पेयरमेंट निकल आई। अब वो टेक्नोलॉजी सीखें, टेक्निक, अब वो टेक्निक सीखें जो उस सवाल में हमने अप्लाई की थी। किस सवाल में अप्लाई की थी? टेबल वाली में। इनटेंजिबल कितने से डेबिट हो गया?
Two zero five.
205। होना कितने से चाहिए था? कैलकुलेटर पकड़ें जल्दी जल्दी जल्दी।
One eight one.
होना कितने से डेबिट चाहिए था? One double eight point eight
Sixteen point two.
Minus तेईस इशारिया छः और सिक्सटीन पॉइंट टू। पागल हो गए यार, हद हो गई, जैसी बातें तो ना करो। मैं इंटेंजिबल को देख रहा हूँ दोनों जगहों पे, ये तो मेरे ख्याल से कोई ओ लेवल्स वाला बच्चा अकाउंटिंग करो तो उसको भी समझ आ जाए बात। इंटेंजिबल कितने से डेबिट होना चाहिए था? नहीं नहीं, 205 से नहीं होना चाहिए था। कितने से, सॉरी हाँ, कितने से हो गया माजरत, 205 से। होना कितने से चाहिए था? जमा 188.8 माइनस तेईस इशारिया छः माइनस साठ इशारिया दो। मुझे बता दें ओरिजिनल का टोटल क्या बन रहा है आपका?
One zero five.
205 वर्सेस 105। तो कितने से इंटेंजिबल को आप कम कर दें? 100 से। और ये मैंने वर्सेस वाला वो सारा इधर किया हुआ है, इंटेंजिबल को 100 से कम कर दें, ये ज़रा ज़्यादा आसान है। अच्छा, अब दूसरी साइड पे आए, जिस चीज़ को यूज़ कर लिया उसे दोबारा टच ना कीजिएगा। कैश क्रेडिट होना चाहिए था, हो गया। कैश की एंट्री कभी अकाउंटेंट गलत नहीं करता। खर्चा कितने से बुक किया, रॉन्ग एंट्री देखें ना ऊपर।
Yes, sir.
खर्चा कितना बुक होना चाहिए था?
Sixteen point two.
सोलह इशारिया दो, तेईस इशारिया दो, साठ इशारिया दो, जमा करें
Twenty-three point two. Sixty point two. Hundred.
तो खर्चे को सौ से बढ़ा दें। तो मेरे तो ख्याल से इनको तीनों को अलग अलग करने की ज़रूरत नहीं थी, बस रिकॉर्डिंग ऑफ खर्चा लिख के सोलह इशारिया दो, तेईस इशारिया छः, साठ इशारिया दो वर्सेस ज़ीरो, इस तरह भी चल जाना था। तीनों को अलग अलग लिखने की हाल में ज़रूरत नहीं थी। ये ये सवाल आप लोगों को बहुत टफ टाइम देगा चेकिंग में, और ये जो दूसरे इन्विजिलेटर हैं उनको भी ज़रा बता दीजिएगा, क्योंकि इसमें डिटेल से देखना पड़ेगा बच्चे ने क्या किया। ओके चलें जी, तो ये सौ रुपये ये हो गया, इट्स ओवर। अगली एडजस्टमेंट एंट्री से ही चलें। In March उन्नीस the management decided to introduce online sales through its websites. Online sale website से करना ना, ये इंटरनली जनरेटेड वेबसाइट है, फॉर प्रमोशन नहीं है, ओनली फॉर ऑनलाइन सेल है, इसलिए ये वेबसाइट कैपिटलाइज होगी। The expenses incurred for website during the year were as follows. Feasibility studies expense में जाती हैं, ये प्लानिंग फेज होती है। अब मेरे पास टाइम नहीं एस आई सी थर्टी टू खोलने का, ये प्लानिंग फेज होती है। Cost of preparing and purchasing information, feasibility study, preparing and purchasing information. चलें खोलें खोलें, कोई मसला नहीं, क्या जल्दी है। Feasibility study, preparing and purchasing information. Feasibility study कौन सी स्टेज है? Planning. Preparing and purchasing information, preparing and purchasing information कहीं लिखा हुआ है मुझे ये,
Purchasing
purchasing and preparing information content development phase है, दैट विल बी कैपिटलाइज्ड। बस स्टैंडर्ड साथ खोल के रखना था। Next, capitalised. Online payment system was developed by external experts, capitalise normal सा खर्चा। ट्रेनिंग और प्रमोशन एक्सपेंस, ओरिजिनल एंट्री करें, website debit, expense debit, website intangible asset debit. जी पाँच हज़ार, आठ हज़ार, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह हज़ार पाँच सौ।
पचास, अठतीस सौ, पच्चीस सौ, कितना हो गया?
One one three.
Fifty cash six double eight double zero. All cost except two were expensed by accountant. अब अकल नहीं लगानी, सिर्फ सवाल पढ़ना है। All costs were expensed except this. काले वालों को जमा कर दें। ऑल कॉस्ट्स वर एक्सपेंस्ड पचास, फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड, टोटल कितना बन गया? जमा अठतीस सौ जमा पच्चीस सौ, हाँ जी, Six
Sixty point eight. Zero point eight. Zero eight double zero.
Except पाँच जमा, कैश तो बराबर ही होता है। अ, अब क्या होगा? इनटेंजिबल कितने से रिकॉर्ड होना था? बारह पाँच सौ से। कितने से रिकॉर्ड हो गया? इनटेंजिबल को क्या कर दें, जल्दी बताएं, बढ़ा दें। कितने से?
साढ़े चार
साढ़े चार हज़ार से। खर्चे कितने से रिकॉर्ड होने चाहिए थे? छप्पन से। रिकॉर्ड किससे हो गए? साठ से। कितने से कम कर दें? अब किसको बढ़ाना है, किसको कम करना है? एसेट को बढ़ाना है और खर्चों को बढ़ाना है या कम? खर्चे कम करने से प्रॉफिट बढ़ जाएगा। In previous year Cuba traded only with Pak suppliers. However in November हमारे साल Cuba began importing goods from USA. The goods were received on 23 November and the purchase invoice was recorded for 30,000. Pak rupees में रिकॉर्ड हुई है, was correctly processed. Uh, एक सवाल में मसला है कि सवाल में ना ये नहीं बताया हुआ मैंने कितने डॉलर वाली चीज़ ख़रीदी है, ये मसला है सवाल में। अब ये क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन है, इसलिए मैं ये जो लाइन लगी हुई है ब्राउन, इसके ऊपर इसको निकाल रहा हूँ। मैंने तीन लाख पे परचेज रिकॉर्ड की है, तो मैंने एक्स डॉलर की चीज़ मंगवाई बाहर से, जिस वक्त डॉलर एक सौ पैंसठ का था। तो there was a missing information in the question, that was price in dollars.
अठारह सौ अठारह
So one eight,
One eight point one eight.
अब जो पॉइंट में लेके चले गए उनका थोड़ा सा सोल्यूशन आलम डिफरेंट होगा, जो पॉइंट में नहीं लेके गए उनका सोल्यूशन डिफरेंट होगा, दोनों चलेंगे, कोई मसला नहीं। आप पॉइंट्स में करवा दें। One eight one eight point
One eight.
इतने डॉलर की चीज़ ली है, इसको सवाल का पार्ट बना देते हैं, वर्किंग जीरो बन गई है, यानी सवाल में डाटा मिसिंग था। तो in previous year Cuba had traded with Pak suppliers. However in November Cuba began importing goods from USA. The goods were received and the purchase invoice of one eight one eight point one eight dollar for तीन लाख was correctly processed. Purchase invoice बिल्कुल सही रिकॉर्ड हुई है तेईस नवंबर को। इन्वेंट्री डेबिट क्रेडिटर क्रेडिट। अब तो सवाल में डाटा अवेलेबल है तो मैं डुप्लीकेशन कर रहा हूं, लेकिन कोई मसला नहीं। Was correctly processed, wrong entries. Cuba valued this inventory using, अच्छा एक एंट्री हो चुकी है, एक लाइन लिखी हुई है, परचेज हो चुकी है record. Cuba valued this stock using spot rate at इकतीस दिसंबर। ये दूसरी एंट्री की बात कर रहे हैं अब। Cuba valued this stock at इकतीस दिसंबर at spot rate and included in closing stock and no adjustment is made in payable. Payable में एडजस्टमेंट नहीं की, और एडजस्टमेंट किसमें कर दी? इन्वेंट्री में, यूजिंग स्पॉट रेट एट इकतीस दिसंबर। इन्वेंट्री में एडजस्टमेंट नहीं करनी होती, पेएबल में करनी होती है। रॉन्ग एंट्री होती है अकाउंटेंट की एंट्रीज, तो अकाउंटेंट ने ये पहली वाली की हुई है, परेशान ना हो, अकाउंटेंट ने पहली वाली की हुई है, करेक्टली प्रोसेस्ड। अब इधर आए, अकाउंटेंट ने अगली एंट्री कर दी है। वैसे करनी क्या थी? करनी थी, um, one eight one eight point one eight ज़रा वन सेवेंटी टू, हाँ हाँ वर्सेस तीन लाख, सही कह रहे हो,
तीन लाख बारह
तीन लाख
Three one two seven two seven. Six.
Point nine six.
Two seven हो गया फिर। Three one two seven two seven versus three lakh. इसकी एंट्री बनेगी, लाइबिलिटी बढ़ानी है,
Creditor credit
creditor credit exchange loss कितने से?
Seven seven.
one two, लेकिन उसने इन्वेंट्री को वैल्यू कर दिया एट स्पॉट रेट पे। वैसे तो कैलकुलेशन दोबारा करने की ज़रूरत नहीं, स्पॉट रेट वही है one seventy two, three one two seven two seven versus inventory कितने की पड़ी हुई है? थ्री लाख की। इन्वेंट्री थ्री लाख की पड़ी हुई है। अब इन्वेंट्री को बढ़ा दो, इन्वेंट्री डेबिट, नहीं कैश कहाँ से, अभी तो पेमेंट ही नहीं हुई, मजबूरन फिर उसने यही किया होगा एक्सचेंज गेन। अब और तो उसने कुछ बताया नहीं, कैश तो क्रेडिट कर नहीं सकते, कैश तब क्रेडिट होगा जब पेमेंट होगी। कितना?
Seven.
One two seven. तो ऐसी अजीब सी खच थी सवाल में ये वाली। आप सिर्फ ऊपर वाली एंट्रीज को कंपेयर ना करें, खाली नीचे वाली एंट्रीज को कंपेयर कर लें। नहीं यार, सस्पेंस को बिला वजह ना डालो जब तक सवाल कहना दे। एंट्री फिर पूरी पोस्ट हुई होगी, लेकिन एक चीज़ मुझे क्लियर है कि क्रेडिटर चेंज नहीं हुए, और एक और चीज़ क्लियर है कि इन्वेंट्री चेंज हो गई है, लेकिन दूसरा फिर एक्सचेंज गेन रिकॉर्ड कर दो इंस्टेड ऑफ के सस्पेंस अकाउंट इन्वॉल्व करो। अच्छा जी, लॉस रिकॉर्ड होना चाहिए था, गेन रिकॉर्ड हो गया। अब गेन को उल्टाएंगे और लॉस को रिकॉर्ड करेंगे, जैसे मर्जी इसको समझ लें। लॉस रिकॉर्ड होना चाहिए था, क्या रिकॉर्ड हो गया? गेन रिकॉर्ड हो गया। आप बता दें, इसको रेक्टिफाइंग एंट्री कर लें, रेक्टिफाइंग एंट्री कर लें। क्रेडिटर कितने से क्रेडिट होना चाहिए था? नहीं हुआ तो कर दें। इन्वेंट्री को क्या कर दें? क्रेडिट वन टू, सिर्फ दूसरी वाली एंट्री को देख के करें। गेन रिकॉर्ड हो गया, क्या रिकॉर्ड होना चाहिए था? न सिर्फ लॉस को रिकॉर्ड करें बल्कि गेन को भी उल्टाएं। लाइबिलिटी बढ़ गई, एसेट कम हो गया, खर्चा बुक हो गया। ये दोनों चीजें प्रॉफिट को कम करेंगी।
यस
खर्चा डेबिट, खुशी कम। देखते हैं ऐसे ही हुआ होगा।
ऐसे ही है।
ये दो दफ़ा हुआ हुआ है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर जो आ रहा है, बारह इशारिया सात।
आ, एक मिनट एक मिनट, पहले फिर तस्वीर पूरा इसमें से इधर उधर की चीज़ें उड़ा लेने दो। बाकी कोई मसला हुआ तो फिर यूट्यूब से स्क्रीनशॉट ले लेना।